घर में बहुत सा ऐसा वेस्ट सामान होता है जिससे हम बहुत कुछ बना सकते हैं। तो आज मैं भी अपने घर के इस बेकार सामान से बना रही हूँ कुछ सुंदर से ऑर्गेनाइज़र जो घर के लिए यूज़फुल तो होंगे ही, साथ ही कम बजट के भी होंगे और सुंदर भी होंगे। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइज़र के लिए मैंने लिया है इस तरीके का कार्डबोर्ड का बॉक्स और ये वाले कार्डबोर्ड के बॉक्स हम सभी के घर में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। और इसके चारों तरफ के फ्लैप को कट करने के बाद में मैंने रख दिया इसको एक साइड में और बना रही हूँ मैं इससे एक टी शर्ट ऑर्गेनाइज़र। तो ये देखिए मेरे पास एक मेरी ही पुरानी ये टॉप थी जो कि काफ़ी टाइट सी हो गई है और इसके अंदर ये इस तरह की डोरी लगी हुई है। स्टाइल तो काफ़ी अच्छा है लेकिन टाइट काफ़ी हो गई थी तो मैं इसको डिस्कार्ड करने वाली थी, इसी से मैं बना रही हूँ ऑर्गेनाइज़र। तो इस टॉप को मैंने क्या किया, इसके अंदर इस तरीके से डाल करके देख लिया और ये पूरा ही फिक्स आ रहा था। और इसको इस तरीके से करने के बाद में मैंने क्या किया, इसको कट कर लिया। कट किस तरीके से करना है बहुत ही आसान है। पहले हम इसको पूरी तरीके से लगा के देखेंगे और कट कर देंगे। जहाँ नेक साइड है उधर से मैंने कट कर दिया और कट करने के बाद में इसके अंदर इस तरीके से डालकर हॉट ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पर पूरी तरीके से स्टिक कर दूंगी। चाहे तो हम नॉर्मल ग्लू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आसानी से चिपक जाता है नॉर्मल ग्लू से भी। और मैंने पहले काफ़ी सारे ऑर्गेनाइज़र इसी तरीके से भी बनाए हैं। तो ये देखिए ये चारों तरफ से चिपका दिया और पीछे के साइड से भी चिपका दिया है। अब इसी टॉप की जो डोरी बची थी तो उस डोरी को मैं इस तरीके से इसके अंदर डाल रही हूँ स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से और इसको डोरी को मैंने निकाल करके बैक साइड से डाल दूंगी। तो इससे क्या होगा, ये हमारा हैंडल बन जाएगा और काफ़ी मजबूत है क्योंकि ये जो डोरी है ये काफ़ी मजबूत वाली डोरी है, इसीलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। दूसरे साइड में मैंने लगा दी यहाँ पर नॉट और इसके अंदर जो लूप सा था, एक बीट सा था, वो डाल दिया जिससे कि ये निकले ना वज़न पड़ने पर। तो डबल नॉट लगाने के बाद में एक्स्ट्रा डोरी को मैं कट कर दूंगी। और ये देखिए दोनों साइड से लगा दी मैंने डोरी और बन गया मेरा एक ऑर्गेनाइज़र। ये है एक फेल्ट फैब्रिक जो कि मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। फेल्ट फैब्रिक लगाने का ये फ़ायदा है कि अगर इसके अंदर कोई आपने खाने का सामान रखा है और वो गिर जाता है तो फिर उसको आप निकाल करके साफ़ कर सकते हैं। और ये देखिए चारों तरफ से लेस लगा दी, इसके अंदर रख दिया। फ़िलहाल मैंने तो टी शर्ट ऑर्गेनाइज़र बनाया है और अन्वेषा की कबर्ड में रख दिया। और ये देखिए ये सारे ऑर्गेनाइज़र मेरे बनाए हुए हैं खुद के, काफ़ी टाइम से चल रहे थे। दिखाऊंगी किसी और वीडियो में मेरे खुद के बनाए हुए सारे ऑर्गेनाइज़र। इसके बाद में दूसरा ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ मैं इस वेस्ट प्लास्टिक के डब्बे का। तो ये टूट गया था, इसका ढक्कन अलग-अलग हो गया था, ये यूज़ में नहीं था तो मैं डिस्कार्ड करने वाली थी, लेकिन इसको मैंने क्या किया, यूज़ करने की सोची।
यूज़ करने के लिए मैंने इसके अंदर पहले इसको अच्छे से साफ़ कर दिया डब्बे को और इसके लिए एक सुंदर सा फैब्रिक ढूंढा। और मैंने स्पेशली कोई फैब्रिक ख़रीद करके डीआईवाई नहीं करती हूँ, मैं कोशिश करती हूँ घर के ही डिस्कार्टेड सामान से अगर कोई भी चीज़ बनाई जाती है वो एक तो कम बजट में बनती है, दूसरे आपकी घर की चीज़ों का रीयूज़ भी हो जाता है। और कोई भी डीआईवाई करने का फ़ायदा तभी है जब आप चीज़ों को रीयूज़ करते हैं। अब ये देखिए, इस तरीके से इस बॉक्स के चारों तरफ मैंने नॉर्मल पीवीए ग्लू लगाया और इस कपड़े को इसके बराबर का नाप का कट किया और यहाँ पर चारों तरफ से चिपका दिया। अच्छा, साइड में मैंने यहाँ पर किया है वॉल पेंट डबल कोट में। तो वॉल पेंट के अंदर मैं पानी मिक्स नहीं करती हूँ और डबल कोट का वॉल पेंट करने के बाद में बीच में लगा दिया मैंने फैब्रिक जो बचा हुआ था। और यहाँ पर अब मैंने लगाया है नॉर्मल पीवीए ग्लू और ये वूल से यानी कि ऊन से मैंने एक छोटी सी गुथ बनाई है, यानी कि चोटी टाइप की बनाई है और उसको नॉर्मल पीवीए ग्लू की हेल्प से मैं यहाँ पर स्टिक कर दूँगी। ये सूखने में थोड़ा टाइम लेती है, लेकिन ये बनने के बाद में अच्छी लगेगी, मजबूत भी हो जाती है। और चूँकि हम इसके अंदर सफ़ेद सफ़ेद है ये, तो इसके ऊपर रेड कलर के डॉट्स लगा रही हूँ मैं। और हम इसके अंदर रखेंगे ड्राई सामान, तो ये ख़राब नहीं होगा मेरा बॉक्स। और इसको अगर कभी वॉश करना हो तो अंदर को गीले कपड़े से साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि मैंने अंदर कपड़ा नहीं लगाया है, प्लास्टिक का है, तो ये अंदर से वॉशेबल है। अच्छा, बाहर से ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। नेक्स्ट मैं बना रही हूँ इस तरह का एक अपना ऑर्गेनाइज़र अलग तरीके का, जो मुझे बहुत टाइम से चाहिए था। उसके लिए मैंने इस तरीके के स्क्वायर बॉक्स जो आते हैं, मेरे पास पड़ा हुआ था ये काफ़ी टाइम से, तो मैंने इसको संभाल करके रखा हुआ था। इसको हाफ कट कर दिया है और अंदर के साइड में लगा रही हूँ इसमें पीवीए ग्लू। अब ग्लू लगाने के बाद में ये जो कपड़ा आप देख रहे हैं वाइट कलर का, ये बचा हुआ फैब्रिक था, इसको मैं अंदर के साइड से लगा दूंगी। और ये वाला जो ऑर्गेनाइज़र बना रही हूँ ये बाहर के साइड से वॉशेबल होगा पूरी तरीके से। आप सर्फ से भी साफ़ कर सकते हैं, गीले कपड़े से साफ़ कर सकते हैं और बहुत ही इजीली आप इसको क्लीन भी करेंगे, सालों साल चलेगा अगर आप इसको इस तरीके से बनाएंगे तो। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से इसके अंदर पीवीए ग्लू लगा दिया है। लगाने के बाद में इस कपड़े को बनाऊंगी मैं। जितना बड़ा मुझे कपड़ा चाहिए उतना बड़ा मैंने इसका नाप कर लिया था और उसको कट कर लिया था। और अब इसको लगाने का सबसे अच्छा और आसान तरीका है, पहले कपड़े का रोल बना लेंगे हम उल्टे साइड से, ये इस तरीके से रोल बनाएंगे और थोड़ा-थोड़ा रोल लगा करके घुमाते हुए हम कपड़े को इस तरीके से चिपका देंगे। अच्छा, जब पीछे को फोल्ड करना होता है तो एक सीधा सा और आसान सा तरीका होता है, थोड़े-थोड़े कट्स लगा देंगे हम सीज़र की हेल्प से चारों तरफ से, जिससे कि जब हम ये बैक साइड में फोल्ड करेंगे तो ये आसानी से मुड़ जाए।
और अंदर के साइड में चिपकाते हुए थोड़ा ध्यान रखना है कि थोड़ी सी फिनिशिंग आए। अब ये देखिए मैंने यहाँ पर कट लगा दिए हैं तो ये आसानी से चिपक जाएगा। बैक साइड से मैं यहाँ पर लगा रही हूँ नॉर्मल पीवीए ग्लू चारों तरफ से और इस कपड़े को मैं फैब्रिक को यहाँ पर चिपका दूंगी। अब इसको मैंने चारों तरफ से चिपका दिया और अब नीचे के साइड में लगाने के लिए मैंने लिया है फिर से फेल्ट फैब्रिक जो कि ब्लैक कलर में मेरे पास पड़ा हुआ था। इसको मैंने जस्ट इसी के बराबर का रख दिया है। इससे क्या होता है कि अगर आ, हम कोई भी चीज़ क्लीन रखनी है, इसको ऑर्गेनाइज़र को क्लीन रखना है और इसके अंदर कोई कुछ गिर गया है तो आप इसको निकाल करके साफ़ भी कर सकते हैं। और अब बाहर के साइड में लगा रही हूँ मैं इस तरीके का एक लेदर फैब्रिक आता है। ये आपको किसी भी जहाँ पर सोफ़ा वगैरह बनता है वहाँ पर मिल जाता है। जब मैंने अपना सोफ़ा बनवाया था तब ये कपड़ा मैं ख़रीद करके लेके आई थी, काफ़ी टाइम से रखा हुआ था मेरे पास और ये थोड़ा सा टुकड़ा ही था, उन्होंने ऐसे ही दे दिया था ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ में। तो ये मैंने अपने इस DIY के लिए रख लिया है और इसको चारों तरफ से नॉर्मल पीवीए ग्लू लगा करके इसको इस तरीके से मैं स्टिक कर दूंगी। बहुत ही आसानी से चिपक जाता है और आप इसको बिल्कुल नॉर्मल किसी डिश वॉश से भी क्लीन कर सकते हैं। अब जैसे कि किसी भी स्क्रबर के ऊपर हल्का सा डिटर्जेंट वगैरह लगाइए और इसको क्लीन करने के बाद में गीले कपड़े से पोंछ सकते हैं। तो ये वॉशेबल टाइप का ही हो गया है हमारा ऑर्गेनाइज़र। इसको मैं चारों तरफ से इसी तरीके से स्टिक कर दूंगी, लेकिन स्टिक थोड़ा सा अच्छा ग्लू लगा करके, यानी ज़्यादा मात्रा में ग्लू लगा करके हमें स्टिक करना है, क्योंकि ये अंदर से फैब्रिक होता है, बाहर से लेदर टाइप का होता है, तो ये देखने में बहुत खूबसूरत लगता है कप। और ये फैब्रिक भी है एक तरीके का और लेदर भी है। अब देखिए चारों तरफ से चिपकाने के बाद में ये कुछ इस तरीके से लग रहा है और मैंने इसको बनाया है अपने रिमोट्स वगैरह रखने के लिए। ये देखिए मेरे सारे रिमोट्स यहाँ वहाँ पड़े रहते थे, तो मैंने इसको यहाँ पर इस तरीके से ऑर्गेनाइज करने के लिए रख दिया। इसमें मेरे रिमोट्स आ गए, मेरा स्पेक्टल्स आ गए हैं, मेरा चश्मा <laughs> आ गया है, तो ये सब इस तरीके से ऑर्गेनाइज हो गए हैं। नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र के लिए देखिए इस तरीके का हमारे पास बहुत बार आता है थर्माकोल के डब्बे, जिसके अंदर हम कप्स वगैरह लेते हैं, टी कप्स वगैरह आते हैं। तो मैं इसको यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक ऑर्गेनाइज़र बनाने के लिए। यहाँ पर से मैंने कट कर दिया है क्योंकि मुझे जितना बड़ा चाहिए था मैं उतना बड़ा कट कर रही हूँ। और वैसे तो ये बना बनाया खुद ही ऑर्गेनाइज़र है, लेकिन मैं इसमें आपको कलर मिक्सिंग भी बताऊंगी कि अगर आपको कलर मिक्सिंग करनी है तो किस तरीके से करें। तो ये देखिए वाइट कलर का वॉल पेंट लिया है मैंने और इसके अंदर डाला है ग्रीन कलर का एक्रिलिक कलर, और इन दोनों को मिक्स करने के बाद में हमारा बन जाएगा एक लाइट ग्रीन कलर।
अब अगर हम इसको जस्ट एज इट इज़ कर देते हैं तो ये डार्क ग्रीन बनेगा, मेहंदी ग्रीन टाइप का। और इस तरीके से अगर मैंने कर दिया तो ये लाइम ग्रीन टाइप का कलर बना है, कलर भी बहुत प्यारा बनेगा। और एक चीज़ बताती हूँ, थर्माकोल के ऊपर अगर आप कभी भी स्प्रे पेंट करेंगे, ऑयल पेंट करेंगे, एक्रेलिक कलर करेंगे या वाटर कलर करेंगे, कोई भी कलर करेंगे, इसके ऊपर कभी भी कलर अच्छे से नहीं टिक पाता है। तो अगर आप चाहें तो ट्राई करके देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप इस तरीके से वॉल पेंट करेंगे तो ये कलर काफ़ी अच्छा लगता है और विजिबल नहीं होता। विजिबल कहने का मतलब यह है, अगर आप कोई और पेंट करेंगे तो उसमें से थर्माकोल विजिबल होता है, लेकिन अगर ये पेंट हम कर देंगे तो थर्माकोल विजिबल नहीं होता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर अंदर के साइड में कर दिया ग्रीन कलर और ये जो है ब्लू कलर, इसको मैं कर रही हूँ इसके ऊपर। अब आप कहेंगे कि मैंने कहा कि विजिबल नहीं होता और फिर मैं खुद यहाँ पर कर रही हूँ। तो ब्लू और ब्लैक कलर दो कलर ऐसे होते हैं जो कि डार्क बहुत ज़्यादा होते हैं, एक्रेलिक लें या फैब्रिक लें तो ये थोड़े से स्टे करते हैं, लेकिन अगर हम इसको गीले चीज़ों से छुएंगे, गीले हाथों से छुएंगे तो ये ख़राब हो जाएगा, कलर निकल जाएगा। और इसको करने के बाद में भी मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे दूं, अगर मैं blue colour direct acrylic colour इसके ऊपर लगा रही हूँ तो ये मतलब इसमें थोड़ा सा विजिबल होता है। ये बिल्कुल जैसा आपको कैमरे पर दिख रहा है उतना डार्क कलर इसके ऊपर आया नहीं है, इसके ऊपर भी थर्माकोल विजिबल हुआ सूखने के बाद। तो मुझे तीन चार कोट्स लगाने पड़े तब कहीं जा कर के ये थोड़ा सा ठीक हुआ था। तो इस तरीके से एक्रेलिक कलर की वेस्टेज ज़्यादा है, कहने का मतलब है अगर हम इसको वॉल पेंट में मिला करके करते हैं तो ये हमारा अच्छा चलेगा, कम लगेगा। तो ग्रीन कलर बचा था उसी के अंदर मैंने रेड कलर मिक्स किया और ये एक वाइन टाइप का कलर बन गया है। वाइन थोड़ा सा डार्क होता है, अगर मैं रेड कलर और ज़्यादा मिला दूंगी तो ये प्रॉपर वाइन कलर बन जाएगा। ये हल्का है वाइन कलर से एक शेड। तो ये कुछ इस तरीके से बन गया है और मुझे देखिए कलर भी मेरा वेस्ट नहीं हुआ और कलर यूज़ भी हो गया। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैंने थर्माकोल के ऊपर किया बैक साइड में सारा, और हल्का सा ब्लू का टिंट भी मिक्स किया था जिसकी वजह से ये कलर अच्छा निकल करके आया है। इस तरीके से करके मैं पूरे बॉक्स के ऊपर ये कलर कर दूंगी और सूखने के लिए रख दूंगी जब तक ये प्रॉपर सूख ना जाए। अगर इस टाइम पर हाथ लगा देंगे हम गीला तो इसके ऊपर निशान पड़ जाते हैं। इस चीज़ का हमें खास चीज़ का हमें खास ख्याल रखना है। और मैंने इसको सुखाने के लिए दिया और तैयार हो गया मेरा एक सुंदर सा ऑर्गेनाइज़र। यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज़र शेयर करने का मकसद यही था कि आपको कलर्स के बारे में पता चले और बन गया मेरा एक बैंगल ऑर्गेनाइज़र। वैसे एक अलग से बैंगल ऑर्गेनाइज़र मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। फिलहाल नेक्स्ट DIY के लिए मैंने ली है यहाँ पर इस तरह की सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल्स आती हैं, उनको मैंने एक ही साइज़ की बॉटल्स ली और उनको कट कर लिया जस्ट हाफ में।
कट करने के बाद में मुझे करना था इन पर पेंट, और पेंट करने के लिए अगेन मैंने लिया है यहाँ पर वॉल पेंट और उसके अंदर हल्का सा टिंट मिलाया है मैंने ब्लू कलर का, ब्लू एक्रेलिक कलर, और उससे बन गया मेरा एक ये सुंदर सा स्काई ब्लू कलर। तो वाइट में हल्का सा ब्लू मिलाएंगे तो स्काई ब्लू कलर बन जाएगा। अब यहाँ पर लिए हैं मैंने दो कार्डबोर्ड जिनको आपस में मैंने जोड़ लिया है, और यही मैंने लिया है लेदर वाला फैब्रिक। उसके अंदर मैंने इस कार्डबोर्ड के पीस को डाल करके इस तरीके से स्टेपलर से बंद कर दिया। तो कहने का मतलब है एक मेरा ये दोनों तरफ से कवर वाला मेरा ये तैयार हो गया कार्डबोर्ड। और ये जो मैंने कलर किए थे, जो बॉटल्स कलर किए थे, उसके ऊपर लगा दिया रिबन। इन सबको मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक कर दिया। और यहाँ पर मेरे पास दो, एक ये सांता क्लॉज के फेसेस रखे थे, उसको भी मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक कर दिया। अब ये अगरबत्ती वाला स्टैंड तो आपने मेरा देखा ही होगा, मैंने आपके साथ में DIY share किया था। इसको रख दिया मैंने यहाँ पर और ये बन गया मेरा एक पेंसिल ऑर्गेनाइज़र। आप इसके अंदर दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। मैंने पेंसिल और पेन्स वगैरह यहाँ पर ऑर्गेनाइज़ किए हैं, चाहें तो इसके अंदर स्पून्स वगैरह भी ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। ये तो सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए था। फिलहाल आज का वीडियो इतना ही था। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.